जलियाँ वाला कांड ये भारती इतिहास का वो स्याह पन्ना है जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया जलियाँ वाला बाग पर अब हजारों की भीड एक शांतिपूर्ण सभा के ले कठा हुई तब उन पर जनरल डायर ने गूलियां चलवा दी नहत्ते बच्चों और वज़ुर्गों को अपना शिकार बना देने वाली इस घटना ने अंदर से पूरे देश को हिला दिया लेकिन साल 1919 का था भारत पर अंग्रेजों का राज था और कोई सेनुवाई नहीं हुई इसी का बदला लेने फिर एक भारतिय शियर उदहम सिंग जा पहुचा इंग्लेंड और करीब 20 सालों के बाद 1940 में इस घटना के लिए जिम्मेदार शक्स को गोली मार कर उदहम सिंग ने अपना बदला पुरा किया लेकिन उदहम सिंग ने जनरल डायर को नहीं मारा था स्कूल में आपको जो मर्जी पढ़ाया गया हो लेकिन हम आपको बता दें शहीद उदहम सिंग इंग्लेंड कभी जनरल डायर को मारने गई ही नहीं थे बलकि उनका निशाना तो कोई और ही था क्या है उदम सिंग और जलियावाला बाग कांड की पूरी कहानी आज हम आपको बताएंगे इसलिए इस वीडियो में अंततक बने रहे और देखिए भारत मा के इस वीर सपूत की जीवन गाथा पहले जान लेते हैं जलियावाला बाग में उस दिन आखिर हुआ क्या था 13 अप्रैल 1990 बेसाखी का दिन था जलियावाला बाग में बेसाखी मनाने के लिए और कुछ स्वतिंतरता सैनानियों की गिरिफतारियों का विरूद करने के लिए एक सभा हुई सभा पूरी तरह शांतिपूर्ण थी लेकिन उस वक्त ब्रिटिश सरकार के एक आर्डर के तहत सभी सभाओं पर बैन लगा दिया गया जिस वज़े से वहाँ पर सैना पहुँच गई सैना का नेत्रियों तो कर रहे जनरल डायर ने सबसे पहले बाग से बाहर निकलने के रास्ते पर अपने सिपाईयों को खड़ा कर दिया और उसके बाद बिना कोई वार्निंग दिये उस जमा भीड पर गोलियां बरसानी शुरू कर दी भागने के सबी रास्ते बंद थे और उन पर सिपाई तहना थे लोग जाते भी तो कहां जाते कुछ लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए एक कुए में छलांग लगा दी लेकिन अंग्रेजी हुकूमत तो बरबरता पर उतर आई थी और उसने उन लोगों को भी नहीं बख्षया और उन लोगों के उपर मरी हुई लाशों को फेंक दिया ताकि कुए में दम गुटने से उनकी भी मौत हो जाए इस घटना में पंदरा सो से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी और बारा सो से ज़्यादा लोग जखनी हुए थे जिन्दा बचने वालों में एक अठारा साल का अनाथ लड़का भी था वो लड़का जो ब्रिटिश हुकूमत की जमीन हिलाने वाला था वो लड़का जो अंगरेजों के घर में घुसकर इस भरबरता का बदला लेने वाला था वो लड़का जिसका नाम भारत के लोगों ने भुला दिया शहीद उदम सिंग उदम सिंग ने ये सब अपनी आँखों से देखा था और तब ही ये निरनय कर लिया था कि एक दिन वो इस हत्याकान का बदला ज़रूर लेगा यहां पर आपको बताना बहुत जरूरी है कि जो जनरल डायर इस घटना में मौजूद था उसकी मौत तो 1927 में हो गई थी लेकिन जिस डायर को उदम सिंग ने मारा था वो जनरल डायर नहीं था बल्को सवक्त पंजाब के लेटनेंट गवर्नर की पोस्ट पर तैनात मिचैल ओ डायर मिचैल ओ डायर के इशारे पर ही जनरल डायर को इन लोगों पर गूली चलाने के लिए कहा गया था दोनों डायर में थोड़ा सा फर्क समझ लीजिए पहला डायर जो जनरल डायर था जिसे अमरित सर का कसाई कहा गया वो था जनरल रेजिनॉल डायर जो पंजाब में पैदा हुआ था और जलियावला बाग हत्याकान में वहीं मौजूद था और सैन ने टुकडी को लीड कर रहा था वहीं मेचैल और डायर उस वक्त पंजाब में लेफटिनेंट गवर्नर था लेकिन उसी ने उसे खूनी खेल को शुरू करने के ओडर रेजिनॉल डायर को दिये थे दोनों के नाम और स्पेलिंग में थुड़ा संतर है उधम सिंग के माबाप पहले ही दुनिया से जा चुके थे और उधम सिंग उस वक्त एक अनाथ हाले में रहते थे वो जलियावला बाग में अपने भाईयों और दोस्तों के साथ उस वक्त लोगों तक पानी पहुचाने का काम कर रहे थे जब इस घटना को अंजाम दिया गया कहते हैं हमारे देश के एक और अमर शहीद शहीद आजम भगत सिंग को भी अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ बगावत की जंग में उतारने वाली घटना ये जलिया वाला बाग ही थी इस घटना के बाद भगत सिंग भी यहां पहुँचे थे और वो यहां से मिट्टी उठा कर घर ले आये थे उदम सिंग भी भगत सिंग की जिंदगी से काफी प्रेरित थे इस घटना की कुछ समय बाद उदम सिंग ने आनाथाले छूड़ दिया था और वो कुछ वक्त अमेरिका में रहे लेकिन जब उन्हें वहां बबबर अकालियों के अंग्रेजों के खिलाफ चल रहा है संग्राम के बारे में पता चला तो वो लोट कर भारत आ गए इसी बीच वो एक पिस्तॉल भी स्मगल करके वहां लाए जिसके बाद पकड़े जाने पर उन्हें कुछ वक्त के लिए जेल में भी रहना पड़ा लेकिन उदम सिंग का मकसद हमेशा से साफ था बदला 1940 आत्याते डायर रिटायर हो चुके थे और भारत छोड़कर वापस इंगलेंड लॉट गए थे उदम सिंग भे इस हत्याकान का बदला लेने के लिए इंगलेंड पहुँच गए पर रास्ता इतना असान नहीं था और डायर तक पहुँचना कोई असान काम तो था नहीं इसलिए उन्हें इसके लिए काफी लंबा इंतजार करना पड़ा काफी वक्त तक वो वह रहे और एक दिन उने खबर मिली कि Air East India Association द्वारा आयोजीत एक मिटिंग में स्पीच देने के लिए शरीक वो होने वाले हैं यहाँ पर ब्रिटिश तंतर के कई और जरूरी लोगों का भी जमा होना संभावित था इसलिए 13 मार्च 1940 को उधम सिंग अच्छे से एक अंग्रेज की तरह कपड़ पहने वे वेस्ट मिनिस्टर के कैक्स्टोन हाल पहुँच गए जहाँ पर इमिटिंग होने वाली थी हाल में जाने से पहले उन्होंने अपनी रिवॉल्वर एक किताब के अंदर छुपा ली थी और वोसे अंदर ले जाने में काम्याब रहे जब वहाँ डायर के स्पीच की बारी आई तो डायर उठकर स्टेज पर जाई रहा था कि तभी उधम सिंग ने एक के बाद एक छै गोलियां चलाई जिन में से दो गोलियां डायर को लगी और एक तो उसके दिल क्यार पार हो गई जिसकी वज़े से इसकी मौके पर ही मौत हो गई इस गोलिकार्ण में कई और बिटिश अधिकारियों और राजनेताओं को भी कई चोटे आई और उसके बाद भीडी की नजर गरव से फूले उधम सिंग पर पड़ी उधम सिंग भगस सिंग को नसरफ अपना हीरो अपना गुरू मानते थे जिस वज़े से भगस सिंग की तरह वो मौकाय वारदात पर वहां से भागे नहीं बलकि उन्होंने वहां अपने गिरफतारी दी गिरफतार होने के बाद उन पर मुकदमा चला और क्योंकि अब दुनिया भर में उधम सिंग का नाम पहुँच गया था इसलिए उधम सिंग की तरफ से कीस लड़ने के लिए वीके कृष्णा मैनन आ गया है वीके कृष्णा मैनन बाद में आजाद भारत की यूएन में अमबैजरडर भी रहे और नहरू कैबिनेट में रक्षा मंतरी भी हाला कि उस वक्त नहरू और गांधी दोनों ने ही इस घटना को वलत ठहराते हुए उधम सिंग की निंदा गरते हुए इसे एक बिवकूफाना हरकत बताया था लेकिन 1952 में नहरू ने भी उधम सिंग को शहीद आजम कहा और उनके इस काम को सही ठहराया इस से घटना ने इसकदर बिटिश सरकार की नीव हिला दी थी कि बहुत जल्द से जल्द ये ट्रायल पूरा किया गया ट्रायल के दोरान उधम सिंग ने जेल में 42 दिन की भूग अड़ताल भी की और इस हड़ताल को तोड़ने के लिए इने जबरदस्ती खाना खिलाया गया चार जून आते आते ट्रायल पूरा हो चुका था और इस घटना के चार महेने बाद ही 31 जलाय 1940 में उधम सिंग को पैंटोनिम विलेज जेल में फासी दे दी गई उधम सिंग ने अपने ट्रायल स्टेटमेंट में साफ कर दिया था कि उन्हें अपने इस काम पर जरा सा भी अफसोस नहीं है उन्हें अफसोस है बस इस बात का कि सभाब में मौजूद कुछ और लोग उनकी गोली का शिकार बनने से बच गए उधम सिंग ने आगे ये भी कहा कि जब बच्पन में उनके माता-पिता का दियांत हो गया था तो वो और किस के लिए जीते उधम सिंग ने इस पूरे ट्रायल को उधम सिंग ना हुकर बलकि राम मौम्मद सिंग आजाद के नाम पर लड़ा इससे वो ये संदेश देना चाह रहे थे कि वो केवल एक सिख नहीं बलकि सचे भारतिये हैं और भारत के विभन्न धर्मों के लोग अंग्रेजों के खिलाफ इस लड़ाई में उनके साथ है ऐसे थे उधम सिंग जिनके अंदर ना कोई धार में द्वेश था ना किसी बड़ी राजनीतिक पार्टी का लीडर बनने की खुआईश उन्हें बस अपने देश की सेवा करनी थी और देश की सेवा उन्होंने भरपूर की उनके अवशीशों को 1970 के दशक में वहां से भारत लाया गया जिसके बाद उसका कुछ हिस्सा पंजाब की सतलुज नदी में बहा दिया गया और कुछ हिस्सा आज भी उसी जलियाँ वाला बाग में रखा गया है जिसके लाल मिट्टी शायद उधन सिंग की राख से पहली बार ठंडी हुई होगी हम अकसर आज भी इस दुनिया में गांधी जेनती और 15 अगस्त की छुट्टी में से अमर सपूतों वयाद करना भूल जाते हैं ये वो लोग हैं जिन्नोंने हस्ते हस्ते अपनी जान दे दी थी ताकि हम लोग आज एक आज़ाद नागरित के तरह जी सके इसलिए हमारा इतना तो फर्ज बनता ही है कि हम इने याद रखे और आने वाली पीडियों को भी उनकी गौरवगाथा सुनाए अगर आज काई वीडियो आपको अच्छा लगओ तो लाइक करने के साथ इसे जादा से जादा शेर भी कर देना ताकि लोगों को उनके इतिहास के बारे में पता चले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बाल आइकन दबाना मत भूलना